नमस्कार, Samachar Express में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ विदिशा शांडिल्या। समाज में आज भी कुछ लोग जहां बेटी के जन्म के बाद मायूस हो जाते हैं, वहीं हरियाणा के रादौर के वार्ड नंबर पांच में आज एक परिवार में बेटी के जन्म पर ढोल की थाप पर कुआं पूजन कर जश्न मनाया गया। आपको बता दें कि परिवार के लोगों ने बेटी के जन्म पर नाच कर अपनी खुशी का इजहार किया, बल्कि महिलाओं ने मंगल गीत भी गाए। दरअसल रादौर के वार्ड नंबर पांच में रहने वाले एक परिवार ने बेटी के जन्म पर ढोल की थाप पर खुशी मनाकर कुआं पूजन किया, जिसमें परिवार के सगे संबंधियों को भी आमंत्रित किया गया। नवजन्मी बेटी के पिता शक्ति कौशिक व उनकी एक रिश्तेदार सरला ने बताया कि आज बेटियां भी बेटों से किसी भी क्षेत्र में पीछे नहीं हैं, इसीलिए हमें बेटियों को भी बेटों के बराबर का सम्मान देना चाहिए। और आज का यह कार्यक्रम न केवल उनकी बेटी को बल्कि उन सभी बेटियों को समर्पित है जो आज अपने माता-पिता, अपने इलाके व अपने देश का नाम रोशन कर रही हैं। एक तरफ हम नवरात्रों पर कन्या पूजन करते हैं, वही समाज का एक तबका ऐसा भी है जो बेटियों की गर्भ में ही हत्या करवा रहा है। ऐसे में अगर समाज का हर परिवार बेटी के जन्म पर यूं खुशियां मनाकर उन्हें पूरा मान सम्मान दे तो सही मायनों में यह कन्या पूजन से भी बढ़कर है। रादौर से संवाददाता कुलदीप सैनी की रिपोर्ट।
आज हमारे घर पे हमारी लड़की का जन्म का उत्सव बड़े त्यौहार की तरह मनाया गया, क्योंकि जिस प्रकार हम लड़के को मानते हैं उसी प्रकार हमें लड़की को भी मानना चाहिए, क्योंकि लड़कियां किसी लड़के से कम नहीं होती। आप कोई भी इतिहास उठा के देख सकते हैं, लड़कियां हर कंपटीशन के अंदर अव्वल आई है और लड़कों से ज़्यादा बढ़कर लड़कियां होती है। सबसे पहले कुआं पूजन किया है जी, खाना किया है और कथा कराई है और इसकी पूजा कराई है और इसके हर रूप से जो लड़के का त्यौहार मनाया जाता है उसी प्रकार से लड़की का भी त्यौहार मनाया गया है, बड़ी खुशी के साथ, समस्त परिवार के साथ, समस्त रिश्तेदारों के साथ।
समाज में लड़का पैदा होता सब खुशी मनाते हैं, लेकिन हमारे हम मन में ऐसा कुछ नहीं है कि भी लड़का है या लड़की है, हम दोनों को पूरा सम्मान देते हैं। हमारे कौशिक परिवार में लड़कियों के सब पूरी मान्यता दी जाती है और ऐसे हमने पहले भी दस उठन मनाए हुए हैं लड़कियों के, लेकिन इस बार जो लड़की हुई हमारे ये घर में, तो इसका हमने कुआ पूजन जैसे हम लड़कों का करते हैं वैसे ही लड़की का किया है। हम पूरा सम्मान देते हैं लड़कियों को। समाज में कभी पीछे ना रह जाए लड़की, अपने मन में ये ना सोच ले कि हम लड़कों से कम है, उनके कोई भेदभाव नहीं रखते हम, इसलिए हमका सब पूरा जो कार्यक्रम है अच्छे से खुशी के साथ इसका मनाया गया है।
जैसे जो लोग बेटियों के जन्म पे खुशी नहीं मनाते या उनको बोझ समझते हैं, उनके लिए क्या संदेश देंगे आप?
उनकी सोच बिल्कुल ख़राब है। देखो, पहले होता था, अभी लड़कियां पैदा होती थी तो बड़े बुजुर्गों के मुंह उतर जाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। हम पूरा मतलब पूरी खुशी होती है। पहले बच्चे में तो और भी जाता, हम घर की लक्ष्मी मानते हैं लड़की को, हम देवी की तरह इसको पूजा करते हैं। ऐसा ही मतलब सोच के भाई ये तो हमारी देवी है या गृहस्थ में सबसे पहले लड़की होनी चाहिए, दान दहेज भी उसको दिया जा सके। लड़कों का तो लेना लेना होता है, लेकिन लड़की के बहाने को कुछ दिया भी जाता है, इसलिए हम लड़के को पूरा सम्मान देते हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.